जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं पुरुषोत्तम मास महात्म्य के 10वें अध्याय की परम सुंदर कथा, जो कि इस प्रकार है। आज शौनक आदि सब ऋषि विनय पूर्वक श्री सूत जी महाराज जी से कहने लगे हैं कि हे तपोनिधि, हे प्रभु, उन महाक्रोधी और परम तपस्वी मुनि दुर्वासा जी ने उस ब्राह्मण कन्या से क्या कहा, वह कथा सुनाने की कृपा कीजिए। सूत जी महाराज कहने लगे हैं कि हे ऋषियों, कृपालु महर्षि दुर्वासा जी ने उस ब्राह्मण पुत्र के दुखों को दूर करने के लिए जो कुछ कहा वह इस प्रकार है। महर्षि दुर्वासा जी कहने लगे हैं कि हे सुंदरी, अब बहुत गोपनीय बात बताता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो, इसे श्रद्धा से सुनो। हे सुभगे, अब आने वाला तीसरा मास पुरुषोत्तम मास है। पुरुषोत्तम मास में तीर्थ में जाकर स्नान करने से मनुष्य बाल हत्या तक के दोष से मुक्त हो जाता है। मनुष्य ने अपने इस जन्म में और पूर्व जन्मों में जो कुछ भी भयंकर पाप कर्म किए हों, बड़े से बड़े पाप कर्म क्यों ना किए हों, वह पुरुषोत्तम मास में तीर्थ में जाकर स्नान करने से नष्ट हो जाते हैं। पुरुषोत्तम मास का महत्व सबसे अधिक है। पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति करने से जो पुण्य फल मिलता है वह कार्तिक आदि मासों में भी नहीं मिल सकता। सब महीने, पक्ष और पर्व आदि पुरुषोत्तम मास की 16वीं कला के समान भी नहीं है। वेद शास्त्र के समस्त साधन इस मास की 16वीं कला से भी समानता नहीं कर सकते। हे सुंदरी, गंगा जी में 12,000 वर्ष तथा गोदावरी में एक समय के स्नान तथा सिंह के बृहस्पति में एक बार स्नान करने से जो फल प्राप्त होता है, वही फल किसी भी स्थान पर एक बार स्नान करने से इस पुरुषोत्तम मास में प्राप्त हो जाता है। इस पुरुषोत्तम मास में दान, तप, जप आदि करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। इसलिए भगवान श्री कृष्ण जी के प्रिय इस पुरुषोत्तम मास का तुम भी सेवन करके अपनी मनोकामना पूर्ण करो। हे सुभगे, मैं भी पुरुषोत्तम मास का सेवन करता हूँ, सब नियमों का पालन करता हूँ। भगवान को प्रसन्न करने के लिए सब नियमों का पालन करके प्रभु की ओर अपने मन को लगाता हूँ। अतः तुम भी इस पुरुषोत्तम मास का सेवन करो। पुरुषोत्तम मास के सब नियमों का पालन करते हुए अपने मन को प्रभु चरणों में लगा दो। मनुष्य जीवन वैसे भी दुखों से भरा हुआ है। किसी के जीवन में दुख अधिक हैं और किसी के जीवन में दुख कम हैं, लेकिन दुख सबको प्राप्त हुए हैं, क्योंकि मनुष्य अपने पूर्व जन्मों में जो कुछ भी कर्म करता है उसका फल तो मिलता ही है। इसलिए अगर अपने दुखों को दूर करना हो, सुखों की प्राप्ति करनी हो, तो पुरुषोत्तम मास से श्रेष्ठ साधन कोई नहीं है। पुरुषोत्तम मास में की गई भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान अपने भक्तों को सब कुछ दे देते हैं। जिसको धन की आवश्यकता होती है उसको धन की प्राप्ति हो जाती है। जिसको सुंदरता की आवश्यकता होती है वह परम सुंदर हो जाता है। जिसको पुत्र पौत्र आदि की आवश्यकता होती है उसको पुत्र और पौत्र की प्राप्ति हो जाती है। धन संपत्ति ऐश्वर्य वैभव जो कुछ भी इच्छा मनुष्य की होती है, इस पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति करने से वो इच्छाएं भगवान की कृपा से पूर्ण हो जाती हैं। पुरुषोत्तम मास में मनुष्य भगवान को प्रसन्न करके मन इच्छित वस्तु को प्राप्त कर लेता है। आज महर्षि दुर्वासा इस प्रकार उस ब्राह्मण कन्या से कहकर चुप हो गए हैं। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहने लगे हैं कि महर्षि दुर्वासा जी के इन वचनों को सुनकर वह मूर्ख कन्या क्रोधित होकर कहने लगी कि हे ब्राह्मण, आपके वचन मुझे पसंद नहीं हैं। माघ, कार्तिक और वैशाख मास आदि का सेवन करने से बहुत ज्यादा पुण्य प्राप्त होता है। क्या इस पुरुषोत्तम मास का ज्यादा फल है? क्या माघ, कार्तिक और वैशाख मास कम फल देने वाले हैं? भगवान शिव, पृथ्वी, सूर्य, अंबिका और गणपति की सेवा पूजा क्या उससे कम फलीभूत है? व्यतिपात आदि योगों को छोड़कर आप इस मास की प्रशंसा क्यों करते हैं? यह मास तो सब कर्मों में निंदित मल मास है। सूर्य की संक्रांति इसमें ना होने पर भी आप इस मास को श्रेष्ठ कैसे कह सकते हैं? ये मैं नहीं समझ पाई। मैं जानती हूँ कि सब दुख हारी निस्संदेह श्री हरि हैं, परंतु यह कैसे मान लूं कि यह मल मास श्री हरि का विशिष्ट प्रिय मास है। आज वो ब्राह्मण पुत्री महर्षि दुर्वासा जी से मल मास के प्रति अनुचित वचन कहने लगी हैं। ब्राह्मण पुत्री के इन वचनों को सुनकर महर्षि दुर्वासा की आंखें क्रोध से लाल हो गई हैं। इतना अधिक क्रोध आया है कि वो कुछ समझ नहीं पा रहे हैं कि ये कन्या कैसे ऐसे वचन कह सकती है। महर्षि दुर्वासा आज क्रोध के आवेश में आ गए हैं, किंतु अपने मित्र की कन्या होने के कारण उस ब्राह्मण कन्या को शाप नहीं दिया, अपितु उस पर दया आ गई है। उसे अपना हित अनहित जानने में योग्य नहीं समझा। पुरुषोत्तम मास की महिमा बड़े बड़े विद्वान नहीं समझ सकते हैं, तब मूर्ख बुद्धि पुरुष तथा स्त्रियां कहाँ जान सकते हैं। यह बाला पितृहीना कुमारी है, दुख के कारण ये तप रही है, मेरा शाप कैसे सह सकेगी। इस प्रकार विचार करके क्रोध दूर करके महर्षि दुर्वासा जी कहने लगे हैं कि हे बाले, तुम मेरे मित्र की पुत्री हो, इसलिए मैं तुझ पर क्रोध नहीं कर रहा हूँ। तुम जैसा चाहो वैसा करो और मैं जो तुम्हारा भविष्य कहता हूँ वह सुनो। तुमने पुरुषोत्तम मास का जो निरादर किया है उसका दंड इस जन्म में अथवा दूसरे जन्म में तुम्हें अवश्य प्राप्त होगा, क्योंकि जो पुरुषोत्तम मास का निरादर करता है वो दंड का भागी होता है, चाहे वो क्यों भी ना हो। पुरुषोत्तम मास सब मासों में श्रेष्ठ मास है, लेकिन जो पुरुषोत्तम मास की इस महिमा को नहीं मानता और पुरुषोत्तम मास का निरादर करता है उसको दंड का भागी होना ही पड़ता है। मैं तो बद्रिकाश्रम को जा रहा हूँ, तुम्हारा कल्याण हो, मेरा समय नष्ट ना हो। होनहार शुभाशुभ को कौन मिटा सकता है। इतनी बात कहकर महर्षि दुर्वासा जी वहां से उसी समय चले गए और वह ब्राह्मण कन्या उसी समय पुरुषोत्तम मास की निंदा करने के कारण तेजहीन हो गई। तब बहुत देर तक कन्या ने सोच विचार कर शीघ्र प्रसन्न होने वाले भगवान शिवजी को प्रसन्न करने का निश्चय किया है। यह निश्चय करके मेधावी की पुत्री ने उग्र तपस्या करने का विचार किया है। इतनी कथा सुनाकर सूत जी महाराज शौनक आदि सब ऋषियों से कहने लगे हैं कि इस तरह उसने महामुनि के वचनों का निरादर किया और बहुत फल देने वाले लक्ष्मीपति श्री हरि विष्णु भगवान जी और सावित्री तथा ब्रह्मा आदि का पूजन त्याग कर केवल पार्वती पति श्री शंकर जी की आराधना करने लगी है। तो इस प्रकार पुरुषोत्तम मास के 10वें अध्याय की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इस अध्याय की कथा में स्पष्ट बताया गया है कि पुरुषोत्तम मास की महिमा से बढ़कर किसी मास की महिमा नहीं है। महर्षि दुर्वासा जी ने उस ब्राह्मण कन्या को बारंबार स्पष्ट बता दिया कि पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति करने से, तीर्थ में जाकर स्नान करने से मनुष्य के सब पापों का नाश हो जाता है, मनुष्य को सभी तरह के सुख प्राप्त हो जाते हैं। लेकिन महर्षि दुर्वासा जी के द्वारा बार-बार कहे जाने पर भी वह ब्राह्मण कन्या उस बात को नहीं मानी, अपितु पुरुषोत्तम मास की निंदा करने लगी है। साधारण मनुष्य की सबसे बड़ी गलती यही होती है कि वो जिस बात को मानता है उसी बात को मानना चाहता है। उससे बढ़कर उसे कोई ज्ञान की बात सुनने को मिल जाए तो उसे ये लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन भगवान की लीला अनंत है, भगवान की कथाएं अनंत हैं, भगवान की महिमा अनंत है। भगवान की महिमा के बारे में कोई कुछ भी नहीं जान सकता। जो कुछ शास्त्रों में भगवान की महिमा के बारे में बताया गया है वह तो काफ़ी कम है। वास्तव में तो भगवान की महिमा का कोई वर्णन कर ही नहीं सकता।
शेष महेश और गणेश में भी इतनी सामर्थ्य नहीं है कि वो त्रिलोकी नाथ भगवान श्री राधा कृष्ण जी की महिमा का पूरी तरह से गुणगान कर सकें, तो साधारण मनुष्य तो गुणगान कर ही कैसे सकता है। उस ब्राह्मण कन्या ने जो कुछ अपराध किया था, महर्षि दुर्वासा जी ने स्पष्ट कह दिया कि इसका दंड तो तुम्हें भोगना ही पड़ेगा। इसके बाद उस ब्राह्मण कन्या ने भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए तपस्या आरंभ की है। इसके बाद की कथा को आप अगले अध्याय में सुन पाएंगे। तो आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, पुरुषोत्तम मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।